Hello everyone, so today we are going to deal the lymphatic drainage and nerve supply of scalp. So let's start with the lymphatic drainage. Lymphatic drainage में हम देखेंगे कि anterior part of scalp जो है वो कहाँ पे ड्रेन करता है और पोस्टीरियर पार्ट ऑफ स्कैल्प वो कहाँ ड्रेन करता है। और नर्व सप्लाई में हम ये देखेंगे कि टोटल टेन नर्व होते हैं जो each side of scalp and temple को सप्लाई करते हैं, जिनमें पाँच जो है वो फ्रंट ऑफ द ऑरिकल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जिनमें चार सेंसरी होते हैं और एक मोटर होता है, और बिहाइंड द ऑरिकल पाँच प्रेजेंट होते हैं, उनमें भी चार जो है वो सेंसरी होता है और एक मोटर होता है। सो स्टार्ट करते हैं lymphatic drainage से। देखो इसमें क्या होता है, anterior part of scalp drains into pre auricular और पैरोटिड लिम्फ नोड। जो एंटीरियर पार्ट ऑफ स्कैल्प जो है वो ड्रेन करता है प्री ऑरिकुलर में या फिर पैरोटिड लिम्फ नोड में, ठीक है, जो कि सिचुएटेड, ये जो है वो सिचुएटेड होता है पैरोटिड ग्लैंड के सरफेस पे, ठीक है। क्या होता है, situated on the surface, on the on surface of parotid gland. अब देखो क्या होता है, posterior part of scalp drains posterior auricular और मेस्टॉइड और ऑक्सीपिटल लिम्फ नोड। ये जो पोस्टीरियर पार्ट ऑफ स्कैल्प है वो ड्रेन करता है पोस्टीरियर ऑरिकुलर में या फिर मेस्टॉइड में या फिर ऑक्सीपिटल लिम्फ नोड में। अब आते हैं नर्व सप्लाई में। मैंने बताया था कि टोटल टेन नर्व के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, जो कि पांच जो हैं वो प्रेजेंट होता है फ्रंट ऑफ द ऑरिकल में और पांच प्रेजेंट होते हैं बिहाइंड द ऑरिकल में, ठीक है। अब देखते हैं डायग्राम से। So diagram is most important in anatomy. So देखो इसमें क्या है ना, पांच के बारे में हम पढ़ेंगे जो फ्रंट ऑफ द ऑरिकल में प्रेजेंट होते हैं, जिनमें चार मोटर, चार सेंसरी होता है और एक मोटर होता है। देखो सबसे पहला हम देखेंगे इसको, ये सुप्रा ट्रॉक्लियर नर्व होता है, ये सुप्रा ऑर्बिटल नर्व होता है, this is zygomatico temporal nerve and this one is temporal branch of facial nerve and this one is the auriculo temporal nerve. तो देखो जो सुप्रा ट्रॉक्लियर नर्व होता है ना वो ब्रांच होता है फ्रंटल नर्व का, ठीक है, और ये सुप्रा ऑर्बिटल नर्व जो है ये भी ब्रांच होता है फ्रंटल नर्व का। अब आता है third, that is zygomatico temporal nerve. Zygomatico temporal nerve से हमको समझ में आ रहा है कि जाइगोमेटिक नर्व का ब्रांच होगा, ठीक है। अब थर्ड नंबर पे हम देखेंगे कि temporal branch of facial nerve, ठीक है, ये जो है वो मोटर होता है। अब आता है फिफ्थ नंबर में, this one is fourth, fifth number में हम देखेंगे ऑरिकुलो टेम्पोरल नर्व, ठीक है। ऑरिकुलो टेम्पोरल नर्व जो वो ब्रांच होता है मैंडिबुलर नर्व का, जो डिवीजन होता है ट्राइजेमिनल नर्व का, ठीक है। अब इतना हमने देख लिया। अब ये देखते हैं कि ऑरिकल के बिहाइंड में, उसके पीछे जो पांच नर्व हैं वो उनमें से कौन से सेंसरी होते हैं और कौन मोटर होता है। तो देखो इसमें क्या होता है, सबसे पहला हम देखेंगे posterior division of greater auricular nerve. सबसे पहला जो प्रेजेंट होता है that one is posterior division of greater auricular nerve and next one is posterior auricular nerve. ठीक है, ये मोटर होता है, ये सेंसरी होता है, ये भी सेंसरी होता है, ये दोनों सेंसरी होते हैं। अब आता है पोस्टीरियर ऑरिकुलर नर्व हो गया, ठीक है। अब आता है lesser occipital nerve. Lesser occipital nerve जो है वो सेंसरी होता है, ठीक है। और ये ग्रेटर ऑक्सीपिटल नर्व आ गया, फिर थर्ड ऑक्सीपिटल नर्व आ गया, ठीक है। इसको आप याद कर सकते हो, जैसे कि सबसे पहला कम आता है लेसर, फिर ग्रेटर आएगा, फिर थर्ड, ऐसे याद कर लो आप, ठीक है। बाकी सारे तो आपको याद करने ही पड़ेंगे, बट इसमें मोटर कौन सा है, सेंसरी कौन सा है, ये आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, सो बनाने आना चाहिए। तो डायग्राम से आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं इसको नोट्स में। देखो नर्व सप्लाई में क्या है, scalp and temple are supplied by ten nerve on each side. Five nerve enters the scalp in front of the auricle. पांच नर्व स्कैल्प में एंटर करते हैं आगे से, ईयर के आगे से, front of the auricle. Four are sensory and one is motor, ठीक है। चार सेंसरी होंगे, एक मोटर होएगा। तो अब देखो इसमें देखते हैं, remaining five nerve enters the scalp behind the auricle. बाकी पांच नर्व जो है वो एंटर करते हैं स्कैल्प में ईयर के पीछे से, ऑरिकल के पीछे से, ठीक है, बिहाइंड द ऑरिकल, जिसमें से चार सेंसरी होते हैं और एक मोटर होता है। अब देखते हैं हम कि ऑरिकल के फ्रंट में कौन-कौन से नर्व जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सबसे पहला हमने देखा था कि सुप्रा ट्रोक्लियर नर्व होता है, फिर सुप्रा ऑर्बिटल नर्व होता है, फिर जाइगोमेटिको टेम्पोरल ब्रांच होता है, फिर ऑरिकुलो टेम्पोरल ब्रांच होता है, सॉरी ऑरिकुलो टेम्पोरल ब्रांच होता है, ठीक। इतना हमने देखा था। अब क्या होता है, ये जो है वो सारे सेंसरी होते हैं, मोटर को इसके बाद में देखेंगे। Supratrochlear nerve the branch of frontal nerve, ये जो है ब्रांच होता है फ्रंटल नर्व का, जो कि डिवीजन होता है ophthalmic division of trigeminal nerve, ठीक है। और नेक्स्ट जो है वो supra orbital branch of frontal nerve, that is ophthalmic division of trigeminal nerve. ये जो है वो दोनों सेम है, ठीक है। बस आपको नाम याद रखना है, सुप्रा ट्रॉक्लियर है, सुप्रा ऑर्बिटल, ठीक। बाकी आता है थर्ड नंबर पे, that is zygomatico temporal branch of zygomatic nerve. Zygomatic से आप याद रखना कि जाइगोमेटिक नर्व का ब्रांच होता है, जो कि डिवीजन होता है maxillary division of trigeminal nerve, ठीक है। अब देखो फोर्थ नंबर में, that is auriculo temporal branch of mandibular nerve, जो कि डिवीजन होता है ट्राइजेमिनल नर्व का, ठीक। इतना हमने देखा, ये चार जो है वो सेंसरी सप्लाई करते हैं। अब आता है मोटर।
देखो मोटर में हमने देखा कि temp temporal branch of facial nerve जो है वो मोटर सप्लाई करता है, ठीक है। अब आता है बिहाइंड द ऑरिकल। अब जो है उनमें भी पांच होंगे, तो सबसे पहले सेंसरी के बारे में देखते हैं, फिर मोटर देखेंगे। सेंसरी में posterior division of greater auricular nerve that is C2 C3 from cervical plexus, and second one is lesser occipital nerve that is C2 from cervical plexus, and greater occipital nerve that is C2 dorsal ramus, and fourth one is third occipital nerve that is C3 dorsal ramus, and जो मोटर सप्लाई करता है that is posterior auricular branch of facial nerve. So हमारा स्कैल्प जो टॉपिक है वो कंप्लीट हुआ। I hope you understand each and everything. If you have any doubt then you can comment down below in the comment section, and I hope you like, so please hit the like button and subscribe to my channel, and please share this videos with your friend. Thank you for watching this video.